अगर घर के दरवाजे पर लगी है ये एक चीज़ तो बरसेगी माँ लक्ष्मी की कृपा। हर किसी की चाहत होती है कि उसके घर और जीवन में सुख, समृद्धि और शांति का वास हो, उसे जीवन में इच्छा अनुरूप सफलता मिले। इसके लिए मनुष्य हर संभव कोशिश भी करता है, लेकिन कई बार ऐसा देखा जाता है कि उसकी कितनी मेहनत करने के बाद भी उसे अनुरूप सफलता नहीं मिल पाती, जबकि ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो कम मेहनत में ही काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे में मनुष्य के जीवन में निराशा भी आ जाती है, लेकिन इससे मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। वास्तुशास्त्र में ऐसी बहुत सी बातें बताई गई हैं जिससे लोगों के घर में सुख शांति आ जाती है, माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहती है और आर्थिक संकट दूर होते हैं। शास्त्रों के मुताबिक घर के मुख्य द्वार पर शुभ धार्मिक चिन्ह बनाने से सुख समृद्धि का आगमन होता है। इसके अतिरिक्त वास्तु के अनुसार कुछ ऐसे चिन्हों के बारे में भी बताया गया है जो घर की सारी चिंताओं से मुक्ति दिलाने में सहायता करते हैं। घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक, ओम, श्री गणेश, शुभ लाभ, इन सब चिन्हों को बनाने से घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। आज मैं आपको ऐसी ही कुछ चीज़ों के बारे में बताने जा रही हूँ जिससे आपके घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा कम होगी और सकारात्मक ऊर्जा बनी रहेगी। और ये जानने के लिए मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Mahkar sansar में। सबसे पहले घर के मुख्य द्वार पर गणेश जी का फोटो लगाएं। स्वास्तिक और शुभ लाभ आपको लगाना चाहिए। इनके शुभ असर से घर में बरकत बनी रहती है। स्वास्तिक का चिन्ह बनाने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है और इसीलिए हर एक त्योहार पर घर के मुख्य द्वार पर सिंदूर से शुभ लाभ का चिन्ह बनाया जाता है। घर में देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहे इसके लिए आप क्या करें, लक्ष्मी जी की फोटो को दरवाजे पर लगा सकते हैं। लक्ष्मी जी की फोटो से अलक्ष्मी जो है वो घर से दूर रहती है। आप चाहें तो प्रवेश द्वार पर लक्ष्मी जी और कुबेर देव की फोटो लगा सकते हैं। दरवाजे के नीचे आपको लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह लगाने चाहिए और लक्ष्मी जी के पैरों के चिन्ह लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है। आप चरणों के चिन्ह को लगाने के टाइम पर इस बात का ध्यान रखें कि उनके जो पैर हैं वो अंदर की तरफ आते हुए होने चाहिए। घर का मुख्य द्वार दक्षिण मुखी अगर है तो दरवाजे पर पंचमुखी हनुमान जी का चित्रपट लगाना शुभ होता है। घर में सकारात्मक ऊर्जा आती रहे इसके लिए दरवाजे पर आप बंधनवार लगाएं। बंधनवार आप अशोक के पत्तों से, आम के पत्ते या फिर पीपल के पत्तों से बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो फूलों की माला बनाकर भी दरवाजे पर लगा सकते हैं। इससे नकारात्मकता घर से दूर रहती है। घर के दरवाजे के आसपास आप कांच का सुंदर सा फ्लावर पॉट रख सकते हैं। इस पॉट में आप ताज़े फूल आपको रखने चाहिए और फूलों की महक से द्वार के आसपास सकारात्मकता बढ़ती है। घर के मेन गेट के सामने पौधा या फिर वृक्ष होना शुभ नहीं होता। ये पारिवारिक सदस्यों की खुशियों के आगमन में अवरुद्ध पैदा करता है। घर का मुख्य द्वार और कोई भी खिड़की या दरवाजे जब भी आप खोलते हैं उस समय आवाज़ नहीं करनी चाहिए। आवाज़ करने वाले दरवाजे जो हैं वो शुभ नहीं माने जाते, इससे घर में कलेश रहता है और ऐसे दरवाजे और खिड़कियों को तुरंत ही आपको ठीक कर लेना चाहिए। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद करती हूँ दी गई जानकारी आपके काम आएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास समय समय पर हमारी अपडेटेड नई नई जानकारियाँ पहुँचती रहें। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्री कृष्णा।